दोस्तो आज की जो भाइकेंसी है वो तीन अलग-अलग कमपणी के तरफ से निकाली गई है दोस्तो इस वीडियो में हम आपको आपको आफिस वर्क और फिल्ड वर्क दोनों की भाइकेंसी की पूरी डिटेल बताएंगे बस आप इस वीडियो को पूरा देखें और दोस्तो वीडियो अच्छी लगी वीडियो को लाइक और चेनल को सब्सक्राइब जरूर्स कर लिजेगा क्योंकि यहाँ पर प्रति दिन आपको इसी परकार के जॉब से समद्धित वीडियो देखने को मिलेंगे दोस्तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में और कोमेंट बॉक्स म आपको हमारे फेस्बुक पेज का लिंक मिल जाएगा दोस्तो आप फेस्बुक पेज को भी फोलो कर लें क्योंकि वहाँ पर आपको जॉब से समद्धित सारे पंपलेट फ्री में मिल जाएगे आपको इस वेबसाइट पर आना होगा दोस्तो इस वेबसाइट का लिंक आपको हमारे फेस्बुक पेज पर मिल जाएगा और फेस्बुक पेज का लिंक इस वीडियो के कोमेंट बॉक्स में आपको मिल जाएगा दोस्तो इस लिंक के मातियम से आप इस वेबसाइट पर पह सकते हैं धूस्तों आज कि वीडियो में हम आपको हिमालिया कंपनिके भाइकेंसी के बारे में बताएं गया है आपको यहां पर लिखा गया है हिमालिया हर्बर्ल रिकीरमेन इसमर्में. इसलिए अपंब करेंगे तो एक नया सी पेज ओपन हो जायेगा जहां पर आपको हिमालिया कंपनी की भाइकेंसी की पूरी डिटेयर बताई गई है आप वहाँ से पढ़ सकते हैं और लिंक भी दिया गया है जहां से आप क्लिक करके इस भाइकेंसी के लिए ओनलेन अपलाई कर सकते हैं यहाँ पर लिखा गया है कि हिमालिया हरवर रिक्वार्मेंट 2022 अपलाई ओनलेन फ्रेशर और एक्स्प्रियेंस वाले दोनों लोग अपलाई कर सकते हैं दोस्तों सबसे पहले आपको नीचे जाना है नीचे स्क्रॉप करके नीचे आपको जाना है और यहाँ पर लिखा गया है कि एक भी रुपिया कमपनी के तरब से नहीं लिया जाएगा तो आप फ्री और पकोस्ट ओनलेन तरीके से इस पाइकेंसी के लिए अपलाई कर सकते हैं दोस्तों यहाँ पर पोस्ट लिखा गया है कि कौन-कौन से पोस्ट है और भी सारे पोस्ट है आप यहाँ पर अपने हिसाब से अपने पोस्ट को सेलेक्ट करके अपलाई कर सकते हैं यहाँ पर लिखा गया है जीरो से तीन इयर एक्सप्रियेंस यानि कि एक्सप्रियेंस वाले और फ्रेसर दोनों लोग अपलाई कर सकते हैं अगर हम इसके age की बात करें तो कम से कम आपका age 18 साल होना चाहिए और ज़्यादा सज़्यादा आपका age 20 साल होना चाहिए यानि कि 18 साल से लेके 20 साल के अंदर जो भी लोग हैं male या फिर female दोनों लोग इस vacancy के लिए अपलाई कर सकते हैं दोस्तों यहाँ पर सेलली की बात नहीं कही गई है तो जैसा भी आपका performance रहेगा उस हिसाब से आपको सेलली यहाँ पर दिया जाएगा दोस्तों अगर हम इसके selection process की अगर हम बात करें तो यहाँ पर साब साब company के तरफ से बताया गया है कि एक आपका exam होगा online तरीके से exam लिया जाएगा उसके बाद आपका एक interview होगा उसके बाद third round में आपका HR interview होगा और fourth round में आपका documents verification होगा यानि कि total चार round चलेगा चार round चलने के बाद आपका selection किया जाएगा दोस्तों अगर हम इसके qualification की बात करें तो यानि कि कौन कौन से लोग apply कर सकते हैं तो यहाँ पर साब साब बताया गया है कि तेंत पास हो या फिर 12 पास हो या फिर graduation पास हो या फिर VTEC वाले हो सभी लोग अपने अपने qualification के अनुसार से अपने अपने पोस्ट के लिए apply कर सकते हैं दोस्तों नीचे में आपको apply का link भी दिया गया है तो आप यहाँ से click करके डारेक्ट इसके लिए apply कर सकते हैं